जिला मुख्याला नारायनपूर के SDM कायलाय में एंटी करप्षन ब्यूरो की टीम ने गुरुवार को छापा मार एक रिश्वत पूर बावुपूर रंगे हातों धर्दबोचा SCB की कारवाई से पूरे महकमे में हड़कंप मच गया है SCB की टीम ने नारायनपूर जिला कलेक्टेट के SDM शाखा में सहायक ग्रेट टू के पद पर पदस्त संकिर कुमेटी को 8000 रुपए घूस लेते हुए रंगे हातों पकड़ा मामला जमीन विवास से जुड़ा हुआ है जाचाननी चौक के रहने वाले लव देव दिवांगन से जमीन के नामांतरन के बदले SDM शाखा में सहायक ग्रेट टू पर पदस्त संकिर कुमेटी कई दिनों से 10,000 रुपए की रिश्वत की मांग कर रहा था जिसके चलती लव देव दिवांगन ने मामले की शिकायत ACB की जगदलपूर शाका में की इसके बाद ACB की ट्रिम ने जाल बिचा कर रिश्वत कोर बाबू को गिरफ्तार कर लिया आठ तारीक को प्रार्थी लवकुमार देवांगन रिपोर्ट जच कराया था कि इनके राजस दस्तावेच की नकल के प्रतिचाही गई थी तो SDM काईले नरायनपूर के बाबू के द्वारा इनको गुमाया जा रहा था और वो प्रतिलिपी भेजने के वज में 10,000 रुपए के मांग किया था तो अंत्ता 8,000 रुपए में उत्ताय हुआ और उसी रकम को बेनेग ले आ जाया था और ऐसे भी जगदलपूर के टीम में रंगया था पकड़ा करके वैधानिक करवाई की जा रही है रमिश मरकाम उप्पुली सदिक्छक एंटी करप्शन विवर जगदलपूर